दोस्तो सुसान सिंग राजपूत और रनवीर सिंग दोनों ही बॉलीवूड के वो दिकज कलाकार है जिन्होंने क्रिक्वेटर की बायोपिक को बखुबी से निभा कर लाखो करूरों दर्सकों को अपना दिवाना बनाया है। जिसकी वज़े से सुसान सिंग राजपूत की मौत के बाद भी आज इनके फैन, इनके करेक्टर को याद करते हैं और उतना ही पसंद करते हैं तो वही रनवीर सिंग की हाल में आई फिल्म 83 को लेकर खुबसुर्खियां बटोर रहे हैं। लेकिन दोस्तों कि आप जानते हैं कि सुसान सिंग राजपूत और अनवीर सिंग में से कौन क्रीकेटर की बायवपिक में फिट बैठते हैं और किसे दर्सकों ने क्रीकेटर की बायवपिक के लिए सबसे ज़धा पसंद किया हैं n היih जानते तो कोई बात नहीं आज की हमार एक्टर सुसान सिंग राजपूत के बारे में तो आपको बता दे कि साल 2016 में इनकी आई फिल्म MS दोनी बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉक बस्टर साबित हुई थी इस फिल्म में इन्होंने इंडिया के मसूर क्रिकेटर MS दोनी की मुख्य भूमिका निभाई थी और इस फिल्म में उनकी जर्नी बताई थी कि इस तरह से MS दोनी इंडिया के सबसे फेमस क्रिकेटर बनी सुसान सिंग राजपूत ने इस फिल्म में अपनी दमदार एक्टिंग और एक्स्प्रेशन को अपने किरदार में पिरो कर बखूबी से परदे पर उतारा था और ये MS दोनी के करेक्ट थी और सुसान्त की मौत के बाद आज भी इनकी इस फिल्म को दर्सकोद्वारा बेहत पसंद किया जाता है अब बात करते हैं रनवीर सिंग के बारे में तो आपको बता दे कि इनकी हाल ही में रिलीज फिल्म 83 फेमस इंडियन क्रिकेटर कपिल देव पर आधारित हैं जिसमे रनवीर सिंग कपिल देव के करेक्टर में नजर आ रहे हैं जब 1983 में इंडिया के फेमस करेक्टर कपिल देव इंडिया के लिए वर्ल्ड कप लेकर आये थे इसमें इन्होंने कपिल देव की बायोपिक को बखुबी से परदे पर उतारा है और लाखो करोरों दर्सकों को इ उनके क्रिकेटर के करेक्टर को लेकर सबसे जादा पसंद करते हैं तो ये कहना गलत नहीं होगा कि सुसान सिंग राजपुद ही वो एक्टर है जो क्रिकेटर की बायोपिक में बिल्कुल फिट बैठे हैं और आज सुसान सिंग की मौत के बाद भी इन्हें एमेस धौनी के करेक्टर के लिए दर्सकों के बीच जाना जाता है तो दोस्तों आपका क्या कहना है इन दोनों कलकारों के क्रिकेटर की बायोपिक के बारे में जानकर आप हमें अपनी राए कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताए और बॉलिवूड इंडस्ट्री से जुरी ऐसी ही तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले